नमस्कार दोस्तों, मैं हूं एसपी शर्मा, आप देख रहे हैं green garden channel. Green garden channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा
Ixora flower plant की केयर आप लोग कैसे करेंगे, यानी कि आपकी Ixora flower plant में फ्लावर नहीं खिल रही है तो आप लोग केयर कैसे करेंगे, इसलिए आज की वीडियो। देखिए मेरे फ्लावर प्लांट में अभी फ्लावरिंग चल रहा है, कुछ फ्लावर ओल्ड भी हो चुके हैं और बहुत सारे ऐसे टिप्स है, ब्रांचेस है जहां पर अभी फ्लावर नहीं है। ऐसा क्यों है? और आपके पास भी ऐसे flower plant होंगे, Ixora flower plant होंगे जिसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छा होगा और उसमें अभी फ्लावर बिल्कुल भी नहीं है। आप लोगों की बहुत ज़्यादा कमेंट्स आते हैं, सर मेरे flower plant की ग्रोथ बहुत ज़्यादा अच्छा है, लीफ अच्छा है, लेकिन फ्लावर नहीं खिल रहा है। आप लोगों ने हो सकते हैं प्रूनिंग किए हैं, प्रूनिंग के बाद Ixora flower plant में अगर ग्रोथ स्टार्ट हो जाते हैं तो Ixora flower plant में फ्लावर खिलने में काफ़ी टाइम लगते हैं। वो पहले अपना ग्रोथ को कंप्लीट कर लेते हैं और इसके बाद धीरे धीरे करके फ्लावरिंग होता है। अब मैं बात करूंगा, देखिए प्रूनिंग हमने कर लिए थे यहाँ से, ये देखिए प्रूनिंग हमने यहाँ से किए थे और इसके बाद ये जो ग्रोथ आए हैं, न्यू टिप्स आए हैं, न्यू न्यू ब्रांचेस आए हैं, जितने भी ब्रांचेस देख रहा है सभी जगह से मैंने प्रूनिंग किया था देखिए, और प्रूनिंग के बाद ये सब ग्रोथ आया है। न्यू ग्रोथ में थोड़ा लंबे समय बाद इसमें फ्लावर खिलते हैं। और फ्लावर किस ब्रांच में आए हैं, जो ब्रांच छोटे छोटे थे जिसकी मैंने प्रूनिंग नहीं किया था, ये देखिए ये ब्रांच छोटा था, इसका मैंने प्रूनिंग नहीं किए थे। ये ब्रांच छोटे थे, देखिए यहाँ पर कोई भी प्रूनिंग नहीं किए थे। ये ब्रांच भी छोटे थे। ऐसा जो छोटे छोटे ब्रांच थे जिसका मैंने प्रूनिंग नहीं किया था, उसमें से अभी फ्लावर खिल रहा है। आप अगर फरवरी मंथ में अगर प्रूनिंग नहीं करते तो आपकी flower plant में डेफिनेटली अभी फ्लावर खिलते। तो क्या होता, आप अगर प्रूनिंग नहीं करते तो आपकी flower plant इतनी ज़्यादा बुशी नहीं बनते। मैं और एक प्लांट दिखाता हूँ आप लोगों को। ये देखिए और एक Ixora flower plant, और इसका जो ग्रोथ है देख लीजिए आप लोग, बहुत ही ज़बरदस्त ग्रोथ है। और ग्रोथ के साथ साथ देखिए एक ब्रांच तो आया था, उसके नीचे से दो ब्रांच और दिए हैं और साथ में देखिए ऊपर से और भी दो ब्रांच दे रहा है, यानी कि ज़बरदस्त ग्रोथ में है। ये देखिए यहाँ पर भी नीचे से और ब्रांचेस आ रहा है, ऊपर एक ब्रांच है, नीचे से भी साइड ब्रांच भी है। ऐसे करके सभी जगह पर बहुत ही अच्छा ग्रोथ है। मैं हमेशा कोशिश करता हूँ हमारे flower plant थोड़ा सा बुशी हो जाए और इसके बाद ही फ्लावर खिले तो अच्छा है। लेकिन इसमें भी फ्लावर है, देखिए कहाँ पर फ्लावर है, ये देखिए जहाँ पर मैंने प्रूनिंग नहीं किया था, छोटा सा ब्रांच छोड़ दिए थे, उस जगह पर फ्लावर है। इसमें भी ऐसा ही है, छोटा सा ब्रांच में फ्लावर है। और अभी जब ये flower plant में फ्लावर एक साथ खिलना चालू हो जाएंगे, आपकी flower plant में फ्लावर से लद जाएगा। तो अभी हम care कैसे करेंगे, फर्टिलाइज़र क्या दे देंगे ताकि हमारे flower plant अभी ग्रोथ को स्टॉप कर दे और हमको फ्लावर मिल जाए। सबसे पहले मैं बात करूंगा इंसेक्टिसाइड की, क्योंकि ये जो टिप्स है, टिप्स को हम प्रोटेक्ट कर पाएंगे तभी जाके यहाँ से ही फ्लावर खिलेंगे, यही से ही हमको फ्लावर मिलेगा। और एक बात है, आपके प्लांट अगर छोटे हैं और ऐसे न्यू ब्रांचेस आ रहा है तो ऐसा ये टिप्स को आप तोड़ दीजिए, पिंचिंग कर दीजिए, नीचे से दो ब्रांचेस आएगा, फिर से एक बार पिंचिंग करें, दो तीन बार पिंचिंग करने के बाद आप आपकी flower plant को बुशी बना लीजिए और इसके बाद आप फ्लावर लीजिए, आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा, आपके flower plant में बहुत ज़्यादा ब्रांचेस हो जाएंगे। इमिडाक्लोप्रिड यानी कि Confidor one M L per litre water dissolve करेंगे और ये flower plant के ऊपर अच्छा से स्प्रे करेंगे ताकि हमारे flower plant की न्यू न्यू लीफ प्रोटेक्ट हो जाए। हफ्ते में एक बार आपको स्प्रे करना है, ध्यान रखिएगा। इन केस अगर फ्लावर है तो थोड़ा सा सोच समझ के करें, ऐसे जगह पर स्प्रे करें फ्लावर के ऊपर ना आए। ये देखिए पूरे flower plant में न्यू लीफ है। Imidacloprid one M L per litre water weekly एक बार। फंजीसाइड आप जरूर स्प्रे करें, Ridomil gold two gram per litre water dissolve करें और ये flower plant के ऊपर पंद्रह दिन अंतर से एक बार स्प्रे करें। बहुत ज़्यादा फंजीसाइड की ज़रूरत नहीं पड़ती। PGR plant growth regulator Sagarika और नहीं तो सीवीड लिक्विड फर्टिलाइज़र कोई भी ले लीजिए। सागरिका है, बायोविटा एक्स है, ओमेगा गोल्ड प्लस है, जो आपको मिल जाते हैं ले लीजिए। Two M L per litre water dissolve करें, वीकली एक बार स्प्रे करें। ग्रोथ पीरियड में है flower plant, flower plant को अभी फूड की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मल्टीपल माइक्रोन्यूट्रिएंट ये flower plant को बहुत ज़्यादा पसंद है। आप दस दिन अंतर से एक बार उत्कर्ष कंपनी की कम्बी टू और नहीं तो एम्पक्सिलिन कम्बी टू, दोनों में से जो आपको मिल जाते हैं आप two gram per litre water dissolve करें और ये flower plant के ऊपर स्प्रे करें, आपको हंड्रेड परसेंट अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये flower plant पानी बहुत ज़्यादा पसंद नहीं करते, आप अगर पानी ज़्यादा दे देंगे तो लीफ क्लोजेज होगा। इसमें कोई भी लीफ क्लोजेज नहीं है, ये न्यू लीफ है। देखिए न्यू न्यू जो लीफ आया था बिल्कुल डार्क ग्रीन है, ये भी डार्क ग्रीन हो जाएगा, नो प्रॉब्लम। इनकेस अगर लीफ क्लोजेज हो जाते हैं वो कंडीशन में आपको chelated iron two gram per litre water dissolve करके आधा लीटर करके हमारी पॉट में देना है। आप एक बार देंगे, ज़्यादा से ज़्यादा दस दिन बाद और एक बार देंगे, आपकी flower plant की लीफ क्लोजेज सही हो जाएगा। अब मैं बात करूंगा इसमें मेन फीडिंग की। अभी फ्लावर खिलाने के लिए हमको फीडिंग देना है तो हम पोटास ज़रूर देंगे और कुछ फर्टिलाइज़र ऐसे देंगे जो ऑर्गेनिक है और इनऑर्गेनिक है। मेरे पॉट की साइज़ दस इंच है, देखिए एक दस इंच है, दूसरा भी दस इंच है। देखिए सॉइल हमेशा मॉइस्ट रहे, ध्यान रखिएगा। अभी हाई टेम्परेचर है, सॉइल अगर ड्राई हो जाएगा तो आपकी flower plant की ग्रोथ रुक जाएगा। मैंने कुछ ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र तैयार कर लिया और ये हमने ले लिए हैं। मैं बता देता हूँ इसमें क्या है। ये जो चम्मच है, ये चम्मच का एक चम्मच बोन मिल, एक चम्मच हॉर्न मिल, एक चम्मच नीम खली, एक चम्मच मस्टर्ड केक पाउडर इसमें है और इसमें भी सेम चीज़ें हैं। इन केस आप अगर ये सब फर्टिलाइज़र यूज़ नहीं करना चाहेंगे तो नीम खली और सरसों की खली एक एक चम्मच लीजिए और बनाना पील ड्राई फर्टिलाइज़र दो चम्मच लीजिए। इसके साथ हम ऐड करेंगे एप्सम साल्ट एक चम्मच। देखिए एक चम्मच एप्सम साल्ट। इसके बाद हम देंगे पोटाश। ये देखिए मेरे पास एन पी के जीरो जीरो पचास है। ये देखिए पोटाशियम सल्फेट। इन केस अगर आपके पास पोटाशियम सल्फेट ना हो, म्यूरेट ऑफ पोटाश हो, तो आप म्यूरेट ऑफ पोटाश ही लीजिए। आधा चम्मच लेंगे हम। ये देखिए ये चम्मच की आधा चम्मच इसमें ऐड कर दिए हैं, दूसरे में भी ऐड कर देंगे आधा चम्मच। ये देखिए आधा चम्मच हमने ले लिया है और इसमें ऐड कर दी। इसके साथ हमको हाई फास्फोरस और कुछ नाइट्रोजन भी देना है। ये मेरे पास डीएपी है, 10 इंच की पॉट में हम कम से कम 20 ग्रैनुल्स डीएपी देंगे। ये देखिए डीएपी आप काउंटिंग करें और इसके बाद ऐड करें। 20 ग्रैनुल्स हमने डीएपी ऐड किए हैं। 20 ग्रैनुल्स ऑलमोस्ट 1 ग्राम होता है। ये देखिए ये हमने मिक्स कर लिए हैं दोनों को। कोई कोई दोस्त न्यू देखते हो और कमेंट्स पासेस कर देते हो। एक प्लांट को इतना ज़्यादा फर्टिलाइज़र, इतना ज़्यादा मतलब क्या है, आपकी ये जो पॉट है 10 इंच की पॉट है, ये 10 इंच की पॉट में ऑलमोस्ट साढ़े तीन के जी से लेके चार के जी इसमें सॉइल होता है। इतनी सी सॉइल में एक प्लांट को बचा के रखना और उसमें से नॉन स्टॉप फ्लावर लेना बहुत टफ काम है। आप अगर फर्टिलाइज़र नहीं देंगे तो ये flower plant आपको ज़िंदा तो मिलेगा लेकिन फ्लावर नहीं मिलेगा आपको। इतनी फर्टिलाइज़र देने के बाद भी कभी-कभी ऐसा होता है दोस्तों को फ्लावर नहीं मिलते। तो आप कमेंट्स पासेस करने से पहले ज़रा सोच समझ के फिर कमेंट्स पासेस कीजिएगा। ये देखिए ये सॉइल में हमने मिक्स कर दिए हैं, फैला दिए हैं चारों साइड में। दूसरे पॉट में भी आप दे देंगे, दूसरे पॉट में भी ऐसे ही दे देंगे चारों साइड में। ये जो ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है, ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र आप 15 दिन से लेके एक महीना में एक बार दे सकते हो, जैसा आप चाहो 15 दिन में भी दे सकते हो और महीने में भी एक बार दे सकते हो। लेकिन जो केमिकल फर्टिलाइज़र है, ये केमिकल फर्टिलाइज़र आपको 15 दिन में एक बार देना है।
फर्टिलाइज़र दे दिए हैं। फर्टिलाइज़र देने के बाद अब हम पानी डाल देंगे। इसमें अभी गुराई नहीं करेंगे। देखिए दोस्तों, ऐसे करके आप पानी डाल देंगे। ये हमने ऑलमोस्ट 800 सौ एमएल पानी डाल दिए हैं हमारे पॉट में, देखिए। और जो भी फर्टिलाइज़र दिए हैं धीरे धीरे करके सॉइल के साथ मिक्स हो जाएंगे। ऐसे करके आप अगर फर्टिलाइज़र देते रहेंगे तो आपकी फ्लावर प्लांट को बहुत ही अच्छा फ़ायदा मिलेगा और आप लोगों को बहुत ज़्यादा फूल भी मिल जाएंगे। कोई भी क्वेरी है दोस्तों, आप लोग कमेंट्स बॉक्स में जाके ज़रूर कमेंट्स कीजिएगा, आप लोगों को पूरे कमेंट्स की आंसरिंग किया जाएगा। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया है और अगर पसंद आते हैं तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thanks for watching.